नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब Sarkari Alert में। दोस्तों बता दें छाछठ Bpsc का विज्ञापन कब तक आएगा, पैंसठवीं Bpsc का मेंस एग्जाम कब तक होगा, चौंसठवीं Bpsc का रिजल्ट यहाँ पे कब तक आएगा, जुलाई में आएगा। बहुत ही बड़ी अपडेट लेके आ गए हैं आपके लिए। आपको दोस्तों बता दें, और अगर आप दोस्तों छाछठ Bpsc की तैयारी करना चाहते हैं तो आप दोस्तों Bpsc के यहाँ पे प्री का यहाँ पे तैयारी करना चाहते हैं तो यहाँ पे डाउनलोड करें परीक्षा आप सीधे जाके प्ले स्टोर से और नीचे दिए लिंक से, और यहाँ पे हमारा coupon कोड यूज़ करें ALERTBR40 और पाएँ फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट यहाँ पे Bpsc की यहाँ पे टेस्ट सीरीज में। और साथ साथ आप जाके फ्री में यहाँ पर टारगेट कोर्स भी यहाँ पे लाइव यहाँ पे कोर्स पढ़ सकते हैं। अभी इंस्टॉल करें परीक्षा ऐप। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सकते हैं यहाँ पे आज का ही दैनिक भास्कर का न्यूज़पेपर है और यहाँ पे देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं कोरोना ने Bpsc की परीक्षा कैलेंडर बिगड़ा, चौंसठवीं मुख्य परीक्षा का रिजल्ट जुलाई में आएगा। आइए दोस्तों क्या है ये पूरा अपडेट, आइए विस्तार से आपको यहाँ पे पढ़ के बता देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका यहाँ पे कोरोना संकट ने Bpsc वार्षिक परीक्षा का रिजल्ट यहाँ पे कैलेंडर बिगड़ गया है। लॉकडाउन के कारण Bpsc ने सभी निर्धारित परीक्षा के आयोजन और रिजल्ट जारी करने में देरी हो रही है। तो देख सकते हैं पैंसठवीं Bpsc का मुख्य परीक्षा अब अगस्त में यहाँ पे पहले होने की संभावना नहीं है। तो देखते हैं बहुत ही बड़ी अपडेट यहाँ पे अगस्त से पहले यहाँ पे नहीं हो पाएगा पैंसठ Bpsc का मुख्य परीक्षा। और यहाँ पे देख सकते हैं कैलेंडर के अनुसार जून में यह परीक्षा होनी थी। अभी मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन चौबीस जून तक लिए जाएंगे। चौंसठवीं Bpsc का रिजल्ट अप्रैल में ही आना था, इंटरव्यू मई में फाइनल और यहाँ पे जुलाई में होना था, लेकिन अब मुख्य परीक्षा का रिजल्ट जुलाई में आएगा। देख सकते हैं मुख्य परीक्षा का जो रिजल्ट है जुलाई में आएगा। साथ साथ यहाँ पे देख सकते हैं छाछठवीं Bpsc का परीक्षा notification जून के प्रथम सप्ताह में निर्धारित है, लेकिन इस पर भी यहाँ पे संशय है। यहाँ पे इकतीसवीं न्यायिक परीक्षा परीक्षा मई में पहले सप्ताह में थी, वो जो नहीं हो सकी। तो देख सकते हैं बहुत ही बड़ी अपडेट यहाँ पे आ रही है कि यहाँ पे मुख्य परीक्षा जो है आपका पैंसठवीं Bpsc का अगस्त से पहले मुमकिन नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्या यहाँ पे कहा गया है, यहाँ पे Bpsc के परीक्षा नियंत्रण ने यहाँ पे क्या कहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं Bpsc के परीक्षा ने अमेन अमरेंद्र कुमार ने बताया कि हमारी तैयारी को लॉकडाउन से प्रभावित किया गया। कॉलेज खुलने के बाद जिला प्रशासन के परीक्षा आयोजित करने के लिए केंद्र मांगा जाएगा। पैंसठवीं Bpsc के यहाँ पे मुख्य परीक्षा अगस्त से पहले होने की संभावना नहीं है, लेकिन कॉलेज नहीं खुलने और आगे बढ़ेगा। यहाँ पे कॉलेज नहीं खुलेगा तो और भी यहाँ पे आगे बढ़ेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं पथ निर्माण, जल संसाधन भवन, नगर विकास सहायक अभी तक बहाली दो बार आवेदन यहाँ पे बढ़ चुके हैं, चौबीस जून तक यहाँ पे हो गई है। तो देख सकते हैं यहाँ पे चौंसठवीं Bpsc का जो रिजल्ट है यहाँ पे जुलाई में आने की यहाँ पे संभावना है। और साथ साथ आपको यहाँ पे छाछठ Bpsc का जो यहाँ पे रिजल्ट है, यहाँ पे विज्ञापन है छाछठ Bpsc का, वो भी यहाँ पे अगस्त के बाद यहाँ पे आने की संभावना यहाँ पे जताई जा रही है। तो देख सकते हैं बहुत ही बड़ी अपडेट लेके आ गए आपके लिए।